छात्रों, ARASTU EDUCATION में आपका फिर से स्वागत है। आज हम प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 की कक्षा आठ के लिए विषय हिंदी विशिष्ट का मॉडल पेपर हल करेंगे। तो यहाँ आप दिए गए विद्यार्थी के लिए निर्देश फिलअप कर लें। अब हम नीचे चलते हैं। यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करें। खंड आ, बहुविकल्पीय प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक से आठ। निर्देश दी गई सूचना के आधार पर प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प पर गोल घेरा बनाइए और लिखिए। यहाँ पर यात्रा कार्यक्रम की सूचना दी गई हुई है, इसे आप पढ़ लें। हम नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। इसी के आधार पर हम क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। प्रश्न क्रमांक एक दिया हुआ है, खिड़की से शरीर का कोई अंग बाहर क्यों नहीं निकलना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, अंगों को चोट लग सकती है। उत्तर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक दो दिया है, किस वाक्य में चादर का शुद्ध बहुवचन शब्द प्रयोग किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, मोहन बाजार से चादरें खरीद कर लाया। और आंसर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक तीन, छात्र किसके साथ यात्रा पर जा रहे हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, अपने शिक्षकों के साथ। आंसर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक चार दिया है, यात्रा में ले जाने वाले सामान की कौन सी सूची सही है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, चादर, कपड़े, पानी की बोतल। आंसर फिलअप कर लें। यहाँ निर्देश दिया हुआ है, पोस्टर देखकर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाइए। आप ये पोस्टर देख सकते हैं। इसके आधार पर हम क्वेश्चन को हल करेंगे। प्रश्न क्रमांक पाँच दिया है, प्रकृति से जितना हम लेंगे उसका दोगुना हम वापस भी करेंगे, क्योंकि राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी, इससे प्रकृति समर्थ और दुनिया जीने योग्य बनेगी। उत्तर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक छः दिया है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का क्या कारण है? उत्तर है ऑप्शन बी, प्रकृति संरक्षण के प्रति जागरूकता। उत्तर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक सात दिया है, पोस्टर में दिया गया चित्र किस बात का प्रतीक है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रकृति बचाने का। गोला लगाकर आंसर फिलअप कर लें। प्रश्न क्रमांक आठ, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं तो कब मनाते हैं? पूरे, कहाँ मनाते हैं? पूरे विश्व में। उत्तर फिलअप करके गोला लगा लें।
नीचे दिया है लघु उत्तरीय प्रश्न प्रश्न क्रमांक नौ से तेरह। नीचे, निर्देश नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न क्रमांक नौ, रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। उपयुक्त पंक्तियों में पानी शब्द मोती और मानुष के लिए किस अर्थ में प्रयुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर है, मोती के लिए चमक, मानुष के लिए मान। प्रश्न क्रमांक दस देखते हैं। उपयुक्त प्रश्न क्रमांक नौ की पंक्तियाँ किस छंद की हैं? छंद का नाम और उसकी विशेषताएँ लिखिए। तो उत्तर है इसका, दोहा छंद की है और इसकी विशेषता है, इसमें चार चरण होते हैं और अर्ध सममात्रिक छंद है। पहला और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएँ होती हैं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होती हैं। अगला पेज देखते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, पत्र कितने प्रकार के होते हैं? संबंधियों को लिखे पत्र किस प्रकार में आते हैं? तो इसका उत्तर है, पत्र दो प्रकार के होते हैं, पहला औपचारिक, दूसरा अनौपचारिक। संबंधियों के लिए लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक होते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह देखते हैं। वह मन ही मन बड़े देव को मनाने लगी, बड़े देव मेरे बाबा को बचा लेना, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं मिला तो वे मर जाएँगे। उपयुक्त अनुच्छेद में उचित स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर पुनः नीचे लिखिए। तो इसका उत्तर लिखिए, वह मन ही मन कौमा बड़े देव को मनाने लगी, पूर्ण विराम। इन्वर्टेड कॉमा से स्टार्ट होगा अगला वाक्य, हे बड़े देव, उसके बाद लगेगा विस्मयादि बोधक, मेरे बाबा को बचा लेना, पूर्ण विराम, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पूर्ण विराम, पानी नहीं मिला तो वे मर जाएँगे, पूर्ण विराम। लिख लेंगे। प्रश्न क्रमांक तेरह देखते हैं। डॉक्टर डॉक्टर अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन क्यों कहा जाता है? तो इसका उत्तर है, डॉक्टर अब्दुल कलाम एक भारतीय एरोस्पेस वैज्ञानिक थे। डॉक्टर कलाम ने अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया, इसलिए डॉक्टर अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन कहते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह देखते हैं। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक चौदह से सोलह। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए।
बहुत से मनुष्य यह सोच सोच कर कि हमें कभी सफलता नहीं मिलेगी, देव हमारे विपरीत हैं, अपनी सफलता को अपने ही हाथों पीछे धकेल देते हैं। उनका मानसिक भाव सफलता और विजय के अनुकूल बनता ही नहीं तो सफलता और विजय कहाँ। यदि हमारा मन शंका और निराशा से भरा है तो हम, हमारे कामों का परिचय भी निराशाजनक ही होगा, क्योंकि सफलता की, विजय की, उन्नति की कुंजी तो अविचल श्रद्धा ही है। तो इसका पहला क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। इसका उत्तर है सफलता। दूसरा है, इस गद्यांश का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो इसका उत्तर लिख लें, सकारात्मकता सकारात्मक व्यक्ति हमेशा सफल होता है, नकारात्मकता असफलता को इंगित करती है। मानव को निराश और हताश होने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि सफलता के लिए भरसक प्रयत्न करने की आवश्यकता होती है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह देखते हैं। अपराजिता पाठ के अनुसार डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता क्यों कहा गया है? तो इसका उत्तर लिख लें। डॉक्टर चंद्रा दिव्यांग होते हुए भी उन्होंने थीसिस पर डॉक्टरेट की उपाधि ली। सन उन्नीस सौ छिहत्तर में जब डॉक्टर चंद्रा को डॉक्टरेट की उपाधि मिली, माइक्रोबायोलॉजी में अपंग स्त्री पुरुष में इस विषय में डॉक्टरेट पाने वाली डॉक्टर चंद्रा प्रथम भारतीय हैं। शारीरिक अक्षमता होने के बावजूद उन्होंने हार नहीं मानी, इसलिए डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता कहा गया है। आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगले पेज की तरफ चलते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह, छोटा नागपुर क्षेत्र में अंग्रेजों के विरोध में हुए आंदोलन में शहीद बिरसा मुंडा की भूमिका को लिखिए। इसका उत्तर लिख लें। सन अठारह सौ सत्तावन का प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम विदेशी दासता से मुक्त होने का महान प्रयास था। बिरसा मुंडा के नेतृत्व में मुंडा जनजाति ने अंग्रेजों का सशस्त्र विरोध किया। बिरसा मुंडा का जन्म छोटा नागपुर के एक गांव चारकाड में हुआ था। बिरसा मुंडा लोगों से कहते, मुझे भगवान सिंह बोंगा ने प्रेरणा दी कि मैं आपको फिरंगियों से, फिरंगियों के अत्याचारों से मुक्त कराऊं। बिरसा मुंडा ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध तीव्र आंदोलन किया। आंदोलन अन्याय और शोषण के विरुद्ध था। वे गांव-गांव जाकर सभाएं करते और कहते कि अंग्रेजों ने हमें बहुत लूटा है, हम उनका मुकाबला कंधे से कंधे मिलाकर करेंगे और उन्हें भारत से बाहर करेंगे। बिरसा मुंडा नहीं रहे, परंतु भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उनका नाम अमर रहेगा। आपका मॉडल प्रश्न आंसर सहित हो चुका है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हम जल्द ही अगले पेपर का मॉडल आंसर लेकर आपके समक्ष आएंगे। धन्यवाद।